Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, जैसे कि हर एक नई वीडियो में हम कुछ नया सीखते हैं, तो गाइस आज भी उस सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए हम फिर से कुछ नया और कुछ इंटरेस्टिंग सीखने वाले हैं। सो गाइस, बिना किसी तरीके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि आपको मेरे चैनल पर ढेर सारी ऐसी यूज़फुल वीडियोस देखने को मिलती रहती है। तो चलिए गाइस, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, जैसे कि आप देख रहे होंगे मेरे पास एक बुकरम रखा हुआ है और इस बुकरम में गाइस हम सबसे इजी neckdesign आप कह सकते हैं वो सीखने वाले हैं आज। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि मेरी आज की जो वीडियो है वो बिगनर्स के लिए होने वाली है। तो चलिए गाइस, इसका मेजरमेंट स्टार्ट करते हैं। तो इसकी विड्थ मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए आप, थ्री पॉइंट फाइव इंचज़ की विड्थ है और जिसकी लेंथ है वो एट इंच से थोड़ा सा कम है, ऑलमोस्ट एट इंच ही है। तो गाइस उसके बाद जैसे कि हम हमेशा करते हैं, एक इंच हम मार्क करते हैं और इसके बाद हम अपनी जो विड्थ है वो रख लेते हैं। तो इसकी हम जो विड्थ है, इसकी चौड़ाई जो हम रख रहे हैं वो हम टू पॉइंट फाइव इंच रख रहे हैं, ढाई इंच हम इसको ले रहे हैं। और उसके बाद हम इसको ऐसे स्ट्रेट में मिला देते हैं। आपको अगर एक्स्ट्रा चाहिए, ढाई इंच से आप ज़्यादा रखना चाहते हैं, थ्री पॉइंट फाइव, साढ़े तीन इंच या फिर उससे ज़्यादा रखना चाहते हैं, वैसे साढ़े तीन ही रखते हैं मोस्टली, उससे ज़्यादा नहीं रखते हैं, लेकिन आप रखना चाहते हैं तो वन फोर तक रख सकते हैं। और गाइज़ अगर मैं अपने जो नेक की टोटल चौड़ाई बताऊँ वो मेरी फाइव इंचेस होने वाली है। तो देखिए गाइस, इस तरीके से मैंने एक बॉक्स बना लिया है। उसके बाद हम अपना जो neckdesign है वो यहाँ पे बनाने वाले हैं। तो गाइस देखिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें जो इंची टेप है इससे ले इसे ले लेना है और उसके बाद हमें एक थोड़ा सा टेढ़े में एक ट्रायंगल शेप आप कह सकते हैं इस तरीके से बनाना है। इसको हम कम ज़्यादा कर सकते हैं एज़ पर our requirement. तो देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इसे टेढ़े में ले लिया है। उसके बाद हमें एक राउंड शेप देना है। तो ये जस्ट एक simple sa neck design होने वाला है। अगर आप सिंपल यू शेप नहीं बनाना चाहते तो उसको मॉडिफाई करना चाहते हैं तो ये आपके लिए है। अगर आप बिगनर्स हैं तो एकदम से हैवी neckdesign हम बनाते हैं तो उसमें finishing नहीं आती है, बट आप इस तरीके के neckdesign बनाएंगे तो finishing भी आएगी, प्लस आप आगे को बढ़ते चले जाएंगे और आगे भी जब आप neckdesign बनाएंगे तो काफ़ी finishing के साथ आप बनाने लग जाएंगे। तो आप देख सकते हैं गाइस इस तरीके से neckdesign बन चुका है। और उसके बाद जैसे कि मैं आपको हमेशा कहती हूँ, neckdesign बनाने के बाद हमें एक एक इंच एक्स्ट्रा छोड़ना होता है, तो वो हम छोड़ते हैं। Then देखते हैं कि किस तरीके से हमारा neckdesign बन के आता है। तो देख सकते हैं हम कुछ इस तरीके से इसमें एक एक इंच एक्स्ट्रा छोड़ रहे हैं। Then हम इसको राउंड शेप में कन्वर्ट कर देंगे। बाकी तो ये हमने एक इंच एक्स्ट्रा लिया ही है तो ये बन के आ जाएगा। तो गाइस जल्दी से हम इसकी कटिंग कर लेते हैं, देखते हैं कि किस तरीके से बन के आता है। सो गाइस इससे पहले मैंने काफ़ी ढेर सारे neckdesign अपने चैनल पर डाले हुए हैं। अगर आप सीखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर विज़िट कर सकते हैं। इजी से इजी है और टफ से टफ है, डिज़ाइनर से डिज़ाइनर हैं, जो ट्रेंडिंग है वो भी है और जो सिंपल सीखना चाहते हैं बिगनर्स हैं उनके लिए भी है। तो अगर आप सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर विज़िट कर सकते हैं और काफ़ी ईजी वे में सीख सकते हैं। तो देख सकते हैं गाइस मेरा neckdesign भी कट हो चुका है।
तो गाइस आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मेरा neckdesign बन के आया हुआ है। तो गाइस वैसे तो ये सिंपल सा है यू शेप neckdesign. अगर मैं इसमें थोड़ा सा ये जो मैंने शेप दिया हुआ है वी शेप, अगर मैं ये शेप नहीं देती तो ये यू शेप ही है। तो लेकिन मैंने इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करना चाहा तो तब ये इस तरीके से बन के आया हुआ है। तो गाइस सब कुछ आपके हाथ में ही होता है कि आप इसको किस तरीके से मॉडिफाई करते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। देखिए इस तरीके से मैंने एक फैब्रिक ले लिया है जिसमें अपना neckdesign बनाने वाली हूँ। उसके बाद हम अपना जो कुर्ता है जिसमें हमने नेक neckdesign बनाना है उसको भी ले लेते हैं हम। तो ये मेरा कुर्ता है जिसमें मैंने उसे बनाना है। तो चलिए अब ऐसे करते हैं, पहले हम इसमें जो काम होता है हमारा उसको हम कर लेते हैं। तो गाइस जैसे कि मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि जो भी आपका आ, सूट है या फिर कुर्ती है उसको आप इस तरीके से फ़ोल्ड कर लीजिए। टू फोल्ड में करने के बाद उसका पहले सेंटर पार्ट लीजिएगा, क्योंकि गाइस सेंटर पार्ट जब तक हम नहीं लेंगे तो हमारा neckdesign सेंटर में नहीं बनेगा। तो आपको जब neckdesign बनाना है तो अपना सेंटर पार्ट लेना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरीके से मैंने छोटा सा कट लगा दिया है, जिससे क्या होगा कि मुझे मेरा सेंटर पार्ट दिख जाएगा कि एग्जैक्टली कहाँ पे है। तो गाइस जैसे सेंटर पार्ट मैंने अपनी जो कुर्ती है इसमें लगाया हुआ है, सेम एज जो मेरा neckdesign है इसमें भी मैं इसे लगाऊंगी। तो गाइस देखिए इस तरीके से हमने जैसे कुर्ती में लगाया इसमें छोटा सा कट, तो हम जो हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है इस पर भी हम जल्दी से छोटा सा कट लगा लेते हैं। देन देखते हैं आगे किस तरीके से ये बन के आता है। ये देखिए इस तरीके से आप उसको इसको भी आपको टू फोल्ड में रख लेना है। देन इसका सेंटर पार्ट इजीली सब मिल जाता है। तो हाँ चलिए गाइस पहले सबसे पहले हम ये करते हैं कि जो हमारा बुकरम है इसको फैब्रिक के साथ अटैच करते हैं, देन हम अपनी कुर्ती में इसको अटैच करेंगे। तो इस तरीके से हमने सेंटर पार्ट तो कट कर लिया है। तो अब जो हमारा काम है हम पहले जो ये वाले पोर्शंस हैं ये देखिए गाइस इनको हम कट कर लेते हैं। गाइस इनको कट करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब आप इसको फ़ोल्ड करेंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि इसको फ़ोल्ड करने में प्रॉब्लम होती है इस वाले पोर्शन से। तो इसलिए मैंने छोटे से कट मारे हुए हैं। तो बाकी जब आप खुद से करेंगे इसको स्टिच आपको पता चल जाएगा, तो इसलिए छोटे से कट लगाना ज़रूरी है। तो आप भी जब इस तरीके की neckdesign बनाएँ तो इसमें छोटे से कट ज़रूर लगाएँ। तो गाइस देखिए हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना, सिंपली इसको इस तरीके से पकड़ना है और इस तरीके से फोल्ड करते हुए इसके चारों ओर स्टिचिंग कर लेनी है। तो गाइस जल्दी से इसके चारों ओर स्टिचिंग कर लेती हूँ, देन आगे देखते हैं। और गाइस वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करके सपोर्ट ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिएगा जो लोग स्टिचिंग वगैरह सीखना चाहते हैं, कुछ अपने लिए खुद से बनाना चाहते हैं, उनके साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और सपोर्ट करिएगा ताकि आगे भी मैं आपके लिए इस तरीके की और यूज़फुल वीडियोस ला सकूँ। तो गाइस आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने अपने बुकरम को इस फैब्रिक के साथ अटैच कर दिया है। तो गाइस इस तरीके से फैब्रिक के साथ अटैच करने के बाद जो हमारा अगला काम है वो है हमें जो कुर्ती है उसमें हमें इसको अटैच करना है। तो गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया है कि हमने अपनी कुर्ती और अब जो बुकरम का फैब्रिक है इसमें दोनों में ही हमने सेंटर पार्ट कट कर कर लिया है ऑलरेडी, ये देख सकते हैं आप। और इसी जो कट पार्ट है इसी को हम इक्वली करते हुए हम सबसे पहला जो स्टिचिंग लेते हैं यहाँ पे सेंटर पार्ट में लेते हैं। तो देखिए गाइस इस वाले पार्ट को आपको इस तरीके से एग्जैक्टली रखना है, देख सकते हैं। देन हमें जो सेंटर वाला पार्ट है इसमें स्टिचिंग करनी है। तो गाइस जल्दी से हम इसमें स्टिचिंग कर लेते हैं, देन देखते हैं आगे।
तो गाइस आप देख सकते हैं सेंटर वाले पार्ट में हमने स्टिचिंग कर ली है। तो आप जो ये साइड वाले पोर्शन से गाइस इसमें भी हम जल्दी से स्टिचिंग कर लेते हैं, देन देखते हैं आगे को। तो गाइस आप देख सकते हैं मेरे साइड जो साइड वाले पोर्शन से इसमें भी स्टिचिंग हो चुकी है। तो गाइस एज यूजुअल जैसे हम हमेशा करते हैं, स्टिचिंग करने के बाद हम इसको फटाक से कट कर लेते हैं। तो गाइस आधा आधा इंच हमें इसको छोड़ते हुए ही कट करना है। तो गाइस चलिए जल्दी से हम इसकी कटिंग कर लेते हैं, देन आगे देखते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं कटिंग हो चुकी है मेरी। और कटिंग करने के बाद एज़ यूजुअल जैसे हम छोटे छोटे कट लगाते हैं तो उसको भी हम जल्दी से लगा लेते हैं, देन आगे देखते हैं। तो गाइस ये छोटे छोटे कट हमने इसलिए लगाए ताकि ये ईज़िली से फोल्ड हो सके अंदर को। तो आप दिखा देती हूँ मैं आपको, देखिए कुछ इस तरीके से हमारे छोटे छोटे कट लगाने के बाद ये बहुत ही ईजी से मतलब इसी तरीके से ये अंदर को फोल्ड हो जाता है। तो गाइस चलिए अब जल्दी से इसमें हम स्टिचिंग कर लेते हैं। जो स्टिचिंग हम करेंगे वो कच्ची सिलाई करेंगे, आप चाहें तो पक्की सिलाई भी कर सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है, बट मैं इसमें कच्ची सिलाई करूँगी। मोस्ट लोग कच्ची ही सिलाई करते हैं क्योंकि जो हमारा neckdesign है इसमें finishing के लिए हमें तुरपन करनी होती है। तो गाइस इसलिए मैं जल्दी से इसको रेडी कर लेती हूँ, देन हम देखते हैं आगे को। तो गाइस आप देख सकते हैं ये है मेरा neckdesign, काफ़ी simple neck design है और जो बिगनर्स हैं उनके लिए तो ये काफ़ी ही आसान है और अगर वो सीखना चाहते हैं तो उसको ज़रूर सीखें। और आप देख सकते हैं अभी तो मैंने जस्ट इसमें स्टिचिंग करी है, जब मैं इसमें प्रेस करके तुरपन करूँगी तो ये काफ़ी finishing के साथ बन के आ जाएगा उसके बाद।
तो गाइस आप देख सकते हैं ये है मेरा neckdesign का फाइनल लुक। कुछ इस तरीके से मेरा neckdesign बन के आया हुआ है, आप देख सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला था कि जो, जो मेरा neckdesign है वो काफ़ी इजी, सिंपल और बिगनर्स के लिए तो होने ही वाला है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं गाइस, आपने देखा ही होगा कि इसको बनाने का जो तरीका है बहुत आसान है। आप आराम से जो बिगनर्स हैं उसको ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि होता ही है हम यू शेप या फिर वी शेप neckdesign कितने सूट या फिर कुर्ती में बनाएंगे, एक दो तीन चार जितने भी बना सकते हैं, लेकिन हमेशा हमें मन करता है कि हम हर कुर्ती में कुछ अलग बनाएं। तो गाइस आप उसी यू शेप को थोड़ा सा मॉडिफाई करके कुछ इस तरीके का लुक भी दे सकते हैं, जो कि बहुत ही सुंदर, सिंपल और अच्छा लगता है। तो जैसे कि मैंने आपको बना के दिखाया हुआ है। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो या फिर ये neckdesign पसंद आया हो तो आप खुद से ट्राई ज़रूर करिएगा और मुझे बताइएगा कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा इसको बनाने में। सो गाइस आज की वीडियो बस यहीं तक रखते हैं। आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करके सपोर्ट ज़रूर करिएगा। और इफ़ एनी डाउट आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई करने की कोशिश करती हूँ। So guys thank you for watching, keep supporting, keep loving.